नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं आज की साहित्य की एक झलक सीरीज छत्तीस। और आप सभी लोगों को व्हाट्सएप पर पीडीएफ भेजा जा चुका है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों ने देख लिया होगा और उसे हल कर लिया होगा। उसी पर आधारित आज का ये जो साहित्य की एक झलक सीरीज छत्तीस है, उसी पर आप लोगों को वीडियो मिलने जा रहा है। और स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ आप सभी को। तो चलिए शुरू करते हैं आज की साहित्य की एक झलक सीरीज। वैसे आज की यह आखिरी सीरीज है। सीरीज कुल 35 थी, लेकिन आज स्वतंत्रता दिवस के मौके पर मैंने कहा चलो एक सीरीज और बढ़ा देते हैं और छत्तीसवीं सीरीज आप लोगों को दे दी गई है। तो अभी तक ये फ्री में दिया जाता था, पैंतीस सीरीज दी गई थी, छत्तीसवीं सीरीज आज आप लोगों को मिली है। अब इसके बाद जो चार सीरीज बच रही हैं वह यूजीसी नेट के एग्ज़ाम की जब डेट निर्धारित हो जाएगी, हिंदी की किस दिन होगी, सितंबर में 20 से 30 के बीच में है, तब चार सीरीज आप लोगों को सितंबर में 15 तारीख के आसपास कराया जाएगा। तो अब कोई सीरीज नहीं मिलेगी, ध्यान रखिएगा। और यदि आप पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस समय छूट चल रही है, आज अंतिम दिन है छूट का। तो आप हमारे इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फ़ीस और सारी जानकारी ले सकते हैं पेड बैच के लिए। चलिए देखते हैं आज की सीरीज के प्रश्न। द्विवेदी युग में प्रकाशित होने वाले दैनिक विश्वमित्र तथा साप्ताहिक हितवाणी कहाँ से प्रकाशित होता था? आपका उत्तर हो जाएगा ए, कलकत्ता। जो दैनिक विश्वमित्र था, दैनिक विश्वमित्र समाचार पत्र कलकत्ता से 1916 ईस्वी में प्रकाशित होना शुरू हुआ और इसके संस्थापक थे मूलचंद्र अग्रवाल। इसके पहले अंक पर तो विश्वामित्र लिखा था, लेकिन बाद में मित्रों की सहायता से, मित्रों के सुझाव पर कहा गया कि विश्वामित्र न लिखकर विश्वमित्र लिखा जाए, तो फिर दूसरे अंक से विश्वमित्र नाम पड़ गया। वहीं हितवाणी 1904 ईस्वी में, हितवाणी 1904 ईस्वी में कलकत्ता से प्रकाशित होना शुरू हुई, जिसके संपादक थे पंडित रुद्रदत्त शर्मा। निम्न में से सुमेलित जोड़ा कौन सा है? सुदर्शन बनारस से अखबार प्रकाशित होता था, देवकीनंदन खत्री इसके संपादक थे। इंदु जयपुर, चंद्र शर्मा गुलेरी, मनोरंजन शाहाबाद, ईश्वरी प्रसाद शर्मा। विकल्प है एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन, तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीनों सुमेलित है। कल मैंने लाइव कक्षा में पूछा था विवर्त के बारे में कि विवर्त उपन्यास किसने लिखा है, तो जैनेन्द्र सभी को याद था, लेकिन कई लोगों ने बताया सर ये किसी महिला ने लिखा है लेकिन नाम नहीं याद है, तो भी मैंने आपको बताया था कि शिवानी ने लिखा है। तो आपका विकल्प होगा ए, एक और दो। जगदीश चतुर्वेदी ने लिखा था कहानी।
जगदीश चतुर्वेदी ने कहानी लिखा था। विवर्त शीर्षक से कहानी किसने लिखा है? तो जगदीश चतुर्वेदी ने लिखा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना प्रबंध पुष्पांजलि में संकलित पहला निबंध कौन सा है? शिक्षा, भारतवर्ष की चौथी मनुष्य गणना, बलरामपुर का खेदा, यमलोक का जीवन। वैसे प्रबंध पुष्पांजलि में ये सभी के सभी संकलित हैं, लेकिन मैंने प्रश्न पूछा है कि पहला निबंध कौन सा है, तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, शिक्षा। अगला प्रश्न देखें। तुम्हारे मन की दारुण व्यथा और व्याकुलता को मैं पहचानती हूँ। सखी, अब रुदन से आर्य पिंगलाक्ष की आत्मा को और कष्ट मत दो। इन लोगों ने जो अपने को सर्वशक्तिमान और विधाता समझते हैं, नारी की आंतरिकता कभी नहीं जानी। यह कथन किस उपन्यास का है? विराटा की पद्मिनी, नीला चाँद, पुनर्नवा, नदी के द्वीप। आपका उत्तर हो जाएगा बी, नीला चाँद। नीला चाँद में ये जो कथन कहा गया है, ये चंपक ने सिवा सिंजनी से कहा है। नीला चाँद में आप देखेंगे अध्याय 20 जो है नीला चाँद में, अध्याय 20 जब आप पढ़ेंगे तो वहां पर आपको चंपक द्वारा कहा गया यह कथन मिलेगा, सिंजनी से कहा है नीला चाँद में। वापसी का रास्ता सदैव बहुत छोटा होता है, विशेषकर जब दुनिया की छत छत पर से नीचे उतरें। वह उतराई वैसी नहीं होती कि पैर पसारकर पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से मानो मुक्त। उपरोक्त कथन किस उपन्यास का है? वसंती, गोदान, नदी के द्वीप, नीला चाँद। आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सी, नदी के द्वीप। नदी के द्वीप में लेखक की ओर से कहा गया यह कथन है नदी के द्वीप उपन्यास में। कला का काम जीवन को छिपाना नहीं, उसे उभारना है। कला वह जिसे पाकर जिंदगी निखर उठे, चमक उठे। कथन किसका है? रामधारी सिंह दिनकर, रामवृक्ष बेनीपुरी, प्रेमचंद, सुमित्रानंदन पंत। तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, रामवृक्ष बेनीपुरी की माटी की मूर्तें। अगर आपने पढ़ा होगा तो भूमिका आप पढ़ें, भूमिका में आपको मिलेगा। माटी की मूर्तें जो भूमिका है उस भूमिका में आपको मिलेगा। सुधिया उस चंदन के वन की का प्रकाशन वर्ष क्या है? अठारह सौ बानबे, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बानवे। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, सुधिया उस चंदन के वन की का प्रकाशन वर्ष होगा उन्नीस सौ बानवे। राजनीति साहित्य नहीं है, उसमें एक एक क्षण का महत्व है। कभी एक क्षण के लिए भी चूक जाए तो बहुत बड़ा अनिष्ट हो सकता है। उपरोक्त कथन आषाढ़ का एक दिन में किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, प्रियंगु मंजरी का यह कथन है।
अगला प्रश्न देखें, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसके लिए कहा कि यदि अपने ग्रंथ को इन्होंने भानुमति का पिटारा न बनाया होता और एक ढंग पर चले होते तो इनकी बड़े कवियों की सी ख्याति होती। थान कवि, बेनी बंदीजन, भान कवि, राम सिंह। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि थान कवि, जिनका मूल नाम थान राय है, उनके बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने यह कथन कहा है। हरिशंकर परसाई की रचना बेमानी की परत में संकलित रचनाएँ कौन सी हैं? नीलकंठ, चंदा, राम का दुख और मेरा। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन। नीलकंठ भी है। अब नीलकंठ से आपको महादेवी वर्मा का मेरा परिवार याद आ रहा होगा, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि नीलकंठ निबंध है जो कि हरिशंकर परसाई ने लिखा है। वैसे नीलकंठ आपको पता ही होगा कि नीलकंठ मतलब क्या, मोर, जो मेरा परिवार में लिखा गया है, जिसमें आप देखेंगे कि नीलकंठ है, गिल्लू, सोना, दुर्मुख, गौरा, नीलू, निक्की, रोजी और रानी। तो इस तरीके से महादेव वर्मा ने लिखा है, लेकिन यहाँ पर हरिशंकर परसाई का है जो कि बेमानी की परत में संकलित है। कल मैंने लाइव कक्षा में भी आप लोगों से पूछा था कि संतन को कहाँ सीकर सो काम व्यंग के किसमें संकलित है, तो मैंने ये नहीं पूछा था किसमें संकलित है, मैंने यह पूछा था किसका है। तो आप ध्यान रखें हरिशंकर परसाई का है और यह हम एक उम्र से वाकिफ हैं इसमें संकलित है। संतन को कहाँ सीकर सो काम व्यंग किसमें संकलित है, तो आपका उत्तर होगा बी, हम एक उम्र से वाकिफ हैं। माखनलाल चतुर्वेदी की रचना साहित्य देवता में संकलित अंतिम लेख कौन सा है? आपका उत्तर हो जाएगा अंतिम लेख है सी, जीवन का प्रश्न चिन्ह स्त्री। बाकी ये सभी के सभी साहित्य देवता में संकलित हैं। अजगर करे न चाकरी पंछी करे न काम शीर्षक निबंध किसका है, ये भी मैंने कल आप लोगों से पूछा था। आपका उत्तर हो जाएगा सी, विवेकी राय का है। अजगर करे ना चाकरी पंछी करे ना काम, पंक्ति मैं नहीं पूछ रहा हूं, मैं निबंध पूछ रहा हूं। और यह निबंध किसमें संकलित है ये भी आपको बता दें, किसानों का देश, किसानों का देश निबंध संग्रह जो विवेकी राय का है उसमें संकलित है। और किसानों का देश निबंध संग्रह में कुल सात निबंध संकलित हैं। उठ जाग मुसाफिर में संकलित अंतिम रचना कौन सी है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, सवाल जीवन का।
पत्र मणिपुतुल के नाम, जो कि कुबेरनाथ राय का है, में पहला लेख कौन सा है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, पांत का आखिरी आदमी, पहला लेख है। कुल लेखों की संख्या अगर बात करें तो इसमें कुल लेखों की संख्या चौदह है। वह रसमय पुरुष थे, एक बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें लेख है, जिसमें कहा गया है कि पुरुष का अस्त्र लोहे का हो सकता है, परंतु नारी का अस्त्र है पवित्रता। वह रसमय पुरुष थे, इस लेख में कहा गया कि पुरुष का अस्त्र लोहे का हो सकता है, परंतु नारी का अस्त्र है पवित्रता। इसी में एक और बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है कि मैं पर्दा प्रथा का विरोधी हूँ, किंतु मर्यादा का रहना उचित है। निवारण नहीं, कुआवरण रहित होने पर ही नारी पवित्र हो सकती है, सच्चाई के साथ ही पवित्रता रहती है। तो इस तरीके के महत्वपूर्ण जो कथन होते हैं वो भी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, उस पर भी आप लोग ध्यान जरूर बनाए रखें। और शायद आज किसी, कल किसी ने मैसेज किया था, पूछा था कि सर क्या हिंदी नाम की कोई भाषा ही नहीं, निबंध किसका है? तो मैंने बता दिया था महावीर प्रसाद द्विवेदी का है, ध्यान रखना। सरस्वती पत्रिका में 1913 में प्रकाशित हुआ था। चंद्रगुप्त नाटक में शकटार की कन्या कौन थी? आपका उत्तर हो जाएगा शकटार की कन्या थी सुवासिनी। माटी की मूर्ति में संकलित रेखा चित्रों का सही क्रम क्या है, जिसमें भौजी, देव, मंगर, परमेश्वर दिए गए हैं। प्रश्न संख्या 18, आपका उत्तर हो जाएगा ए, मंगर, देव, भौजी और फिर परमेश्वर। जो भी चीज़ें क्रम से दी गई हैं उस पर आप लोग जरूर ध्यान रखें, क्रम से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। वैसे माटी की मूर्ति में पहला कौन सा है अगर कभी पूछा जाए तो ध्यान रखना, पहला तो रजिया है, पहला रजिया है। कुल कितने हैं? तो कुल बारह हैं। रजिया के बाद आप देखेंगे बलदेव सिंह हैं, फिर सरजू भैया हैं, अब उसके बाद में मंगर हैं, मंगर के बाद में रूपा, रूपा, रूपा की आजी हैं, फिर उसके बाद में देव हैं, देव के बाद में बाल गोविंद भगत हैं, फिर उसके बाद देखेंगे भौजी हैं, भौजी के बाद परमेश्वर हैं, फिर वैजू मामा हैं, सुभान खां हैं और अंत में है बुधिया। तो पहला रजिया, अंतिम बुधिया। बाकी बारहों का क्रम आप याद रखना, इस तरीके से क्रम से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चिंतामणि भाग एक में मनोविकार से संबंधित अंतिम निबंध कौन सा है? भाई कुल निबंधों की संख्या सत्रह है, जिसमें से प्रारंभिक जो दस निबंध हैं वो मनोविकार से संबंधित हैं, अंतिम जो सात निबंध है वो साहित्य से संबंधित हैं। तो जो दस निबंध हैं उनमें अंतिम निबंध कौन सा है? मनोविकार से संबंधित अंतिम निबंध कौन सा है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, अंतिम निबंध है क्रोध।
मेरा परिवार में संकलित रेखाचित्रों का सही क्रम क्या होगा? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, गिल्लू, सोना, गौरा, नीलू। ये सही क्रम है। मैंने आपको अभी बताया कि मेरा परिवार में अभी नीलकंठ की जब बात आई तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया था वहाँ पर, लेकिन यहाँ पर ज़रूर ध्यान रखें, नीलकंठ की अगर बात आती है तो मेरा परिवार जो महादेवी वर्मा का है उसमें नीलकंठ पहला है। नीलकंठ के बाद में गिल्लू है, फिर सोना है, फिर दुर्मुख है, फिर गौरा है, फिर नीलू है और अंत में निक्की, रोजी और रानी है। तो इस तरीके से इन क्रम को भी आपको ध्यान रखना है। पथ के साथी महादेवी वर्मा का जो है इसमें संकलित संस्मरण कौन सा नहीं है? आपका उत्तर हो जाएगा बी। पथ के साथी में आप देखेंगे कि जो बी लिखा हुआ है रामधारी सिंह दिनकर, यह नहीं है पथ के साथी में। बाकी पथ के साथी में कुल अगर पूछा जाए तो कुल सात हैं पथ के साथी में। पहला तो प्रणाम है जो कि रविंद्रनाथ ठाकुर पर है, दूसरा मैथिली शरण गुप्त, तीसरा सुभद्रा कुमारी चौहान, चौथा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, पांचवा जयशंकर प्रसाद, छठा सुमित्रा नंदन पंत और सातवां सियाराम शरण गुप्त। तो इस तरीके से पथ के साथी में सात हैं, रामधारी सिंह दिनकर उसमें नहीं है। अतीत के चलचित्र में संकलित रेखा चित्रों का सही क्रम क्या होगा? अतीत के चलचित्र जिसमें घीसा, विंदा, आलोपी, बदलू ये लोग दिए गए हैं, इनमें से सही क्रम अगर आप देखें तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, विंदा, घीसा, अलोपी और बदलू। पहला अगर देखें तो पहला आप देखेंगे रामा है, अंतिम पूछा जाता है तो अंतिम लक्ष्मा है। तो इस तरीके से क्रम सभी का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका बाईस का ए। ऋण जल धन जल के पहले खंड बाढ़ 1975 में पहला अध्याय कौन सा है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, कुत्ते की आवाज। ऋण जल धन जल में आप देखेंगे तो कुत्ते की आवाज जो दिया गया वो अध्याय यहाँ पर पहला है ऋण जल धन जल में। देखिए यहाँ पर एक एक चीजें आप लोगों को इसीलिए बताई जाती हैं कि इस पर आप लोग गौर करें। एक एक तथ्य आप लोगों के सामने प्रस्तुत किया जाता है, एक एक तथ्य दिया जाता है ताकि कहीं से भी अगर प्रश्न परीक्षा में आता है तो वह आप लोगों का ना छूटने पाए। मेरी कोशिश यही रहती है, मेरा प्रयास लगातार यही रह रहा है कि कहीं से भी कोई भी प्रश्न अगर आता है परीक्षा में तो छूटने ना पाए। एक एक तथ्य पर आप लोगों का ध्यान होना चाहिए।
अब इसके बाद इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। संसद से सड़क तक में संकलित कविताएँ कौन सी हैं? प्रश्न संख्या 24 आप देखें। 20 साल बाद भाषा की रात पटकथा, तो उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन। आँगन के पारद्वार अज्ञेय का जो संग्रह है, आँगन के पारद्वार के पहले खंड अंतः सलीला में कितनी कविताएँ संकलित हैं? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, पहले खंड अंतः सलीला में 18 कविताएँ संकलित हैं। पांडे बेचन शर्मा उग्र की रचना अपनी खबर का अध्याय कौन सा नहीं है? लाला भगवान दीन, शिवप्रसाद गुप्त, राजा लक्ष्मण सिंह, बाबूराव विष्णुराव पराड़कर। आपका उत्तर हो जाएगा सी, इसमें राजा लक्ष्मण सिंह अध्याय में नहीं है, बाकी लाला भगवान दीन है, शिवप्रसाद गुप्त हैं, बाबूराव विष्णुराव पराड़कर हैं। चीड़ों पर चांदनी रचना के पहले खंड उत्तरी रोशनियों की ओर में कुल अध्यायों की संख्या कितनी है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, कुल अध्यायों की संख्या चार है। प्रेमचंद के जीवनी साहित्य कलम, तलवार और त्याग में किसकी जीवनी नहीं है? गोपाल कृष्ण गोखले, सर सैयद अहमद खां, स्वामी विवेकानंद, बहादुर शाह जफर। आपका उत्तर हो जाएगा डी, बहादुर शाह जफर नहीं है। दलित आत्मकथा पगडंडियां किसकी हैं? उत्तर हो जाएगा आपका बी, वंचिता कौर का है पगडंडियां आत्मकथा। दलित उपन्यासों में कौन कौन सा उपन्यास मोहनदास नैमिषारण्य का है? मुक्ति पर्व, आज बाजार बंद है, अमर ज्योति। विकल्प एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन। यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा ए, एक और दो। मुक्ति पर्व मोहनदास नैमिषारण्य का है, आज बाजार बंद है मोहनदास नैमिषारण्य का है, लेकिन अमर ज्योति मोहनदास का नहीं है, डीपी वरुण का है। अमर ज्योति उपन्यास डीपी वरुण का है। सूरजपाल सिंह चौहान की कहानियां कौन सी हैं? हैरी कब आएगा, टिल्लू का पोता, अपना गांव। विकल्प एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन। यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा ए, एक और दो। हैरी कब आएगा, टिल्लू का पोता, अपना गांव इनका नहीं है, अपना गांव है मोहनदास नैमिषारण्य का। कॉपी पेन अगर है तो लिख लिया करिए, मोहनदास नैमिषारण्य का है। चार इंच की कलम कहानी के कहानीकार कौन है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, कुसुम वियोगी हैं। कमलेश्वर की रचना खोई दिशाएं, खोई हुई दिशाएं में संकलित अंतिम कहानी कौन सी है? आपका उत्तर हो जाएगा अंतिम कहानी होगी पराया शहर। इसी में दिल्ली में एक मौत संकलित है खोई हुई दिशाएं में। खोई हुई दिशाएं, हुई शब्द यहाँ पर शायद लिखने में छूट गया है, उसे सही कर लीजिएगा, क्योंकि यह प्रश्न भी परीक्षा में पूछा जाता है कि दिल्ली में एक मौत किसमें संकलित है। खोई हुई दिशाएं में कुल संकलित कहानियां कितनी हैं? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, खोई हुई दिशाएं में कुल संकलित कहानियों की संख्या ग्यारह है।
एक बार फिर आप लोग ध्यान दें, साहित्य की एक झलक सीरीज कुल 40 थी, जिनमें से आज 36वीं सीरीज देख रहे हैं। यूजीसी नेट के एग्जाम तक थी, लेकिन यूजीसी नेट का एग्जाम पोस्टपोन हो गया, आगे बढ़ गया, सितंबर में हो गया, 20 से 30 सितंबर में होगा। इसलिए आज ये साहित्य की एक झलक की अंतिम सीरीज, 36वीं सीरीज आपको मिल रही है। बाकी जो चार सीरीज है, जब सितंबर में तिथि निर्धारित हो जाएगी कि हिंदी किस दिन पड़ेगी, तो 15 सितंबर के बाद फिर से चार जो सीरीज बच रही वो चार सीरीज 15 सितंबर के बाद आप लोगों को उपलब्ध कराई जाएंगी। आज के बाद साहित्य की एक झलक की कोई सीरीज 15 सितंबर तक नहीं मिलेगी। जब परीक्षा की तिथि निर्धारित हो जाएगी तब मिलेगी। बाकी शुल्क में छूट हमारे यहाँ चल रहा था लगातार आज तीन दिन से, आज अंतिम दिन है। 15 अगस्त तक मैंने आप लोगों को बताया था, आज अंतिम दिन है। तो जिन लोगों का एडमिशन नहीं हुआ है, अगर वो जुड़ना चाहते हैं, पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप हमारे इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। डेली शेड्यूल मैं आपको बता दूं, जो भी नए लोग हैं, सुबह 10 बजे डेली आपको टेस्ट सीरीज मिलेगा, सुबह 10 बजे डेली आपको पीडीएफ नोट्स मिलेगा आपके व्हाट्सएप पर, उसे आप प्रिंट आउट करा सकते हैं, मोबाइल में पढ़ सकते हैं या अपना हैंड रिटन नोट्स बना सकते हैं। डेली दोपहर में ढाई बजे आपको डिस्क्रिप्टिव वीडियो लेक्चर मिलेगा जो कि रिकॉर्डेड होगा, उसे आप कभी भी देख सकते हैं, टाइम का बाउंडेशन नहीं है, क्योंकि हमारे 80% कैंडिडेट ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं ऑफिस में लगे हैं, कोई किसी विद्यालय में लगा हुआ है। तो अगर आपके पास टाइम नहीं है ढाई बजे तो आप उसे बाद में देख सकते हैं, लिंक आपके व्हाट्सएप पर रहेगा। वीडियो यूट्यूब पर होता है लेकिन पब्लिश नहीं होता है, जिनको वीडियो का लिंक व्हाट्सएप पर दिया जाता है वही देख सकते हैं। फिर रात में नौ बजे डेली लाइव क्लास होती है, ये भी यूट्यूब पर होती है, इसका भी लिंक आपके व्हाट्सएप पर दिया जाता है। यानी एक टॉपिक दिन में तीन बार आप पढ़ोगे, सुबह नौ बजे सुबह दस बजे पीडीएफ, रात में दोपहर में ढाई बजे डिस्क्रिप्टिव वीडियो लेक्चर, रात में नौ बजे लाइव क्लास। तो एक टॉपिक आप दिन में तीन बार पढ़ोगे। अलग से कोई पुस्तक आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है। जितनी भी रचनाएं, जितनी भी विधाएं आपके पाठ्यक्रम में हैं, जो किताबें लगी हुई हैं, उनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उन पर सारा सारांश, सारे महत्वपूर्ण तथ्य आप लोगों तक पहुंचाएं, पहुंचाए जाएंगे, सब पर आपको वीडियो लेक्चर मिलेगा। तो आप जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। छूट आज ही तक जारी है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और ये आखिरी साहित्य की एक झलक आज है, बाकी 15 सितंबर के बाद मिलेगा जब तिथि निर्धारित हो जाएगी यूजीसी नेट की। राजा निर्वंशिया कहानी संग्रह में कुल कहानियों की संख्या कितनी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, कुल 19 कहानियां हैं। अष्टछाप के कवियों में सर्वाधिक काव्यशास्त्रीय कौन थे? आपका उत्तर हो जाएगा बी, नंददास थे।
निम्न में से कहानियों का प्रकाशन की दृष्टि से सही क्रम कौन सा है? राखी बंद भाई, ग्राम, कानों में कंगना, उसने कहा था। उत्तर हो जाएगा आपका ए, एक, दो, तीन, चार। ये सही क्रम होगा, एक, दो, तीन, चार। प्रेमचंद चिट्ठी पत्री भाग एक में कुल कितने पत्र संकलित हैं? कुल संकलित पत्रों की संख्या है दो सौ इक्यासी। अरे यायावर रहेगा याद में अंतिम अध्याय कौन सा है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, बहता पानी निर्मल। काव्य कल्पद्रुम के लेखक कौन है? उत्तर हो जाएगा सी, सेनापति। रसभूषण के लेखक इनमें से कौन है? रसभूषण। आपका उत्तर हो जाएगा सी, याकूब। अब कुछ लोग कहेंगे सर ग्वाल कवि ने भी कुछ ऐसी रचनाएं लिखी। भाई ग्वाल ने लिखा है रसरंग। श्रीपति की बात करें तो इन्होंने लिखा है रस सागर। राम सिंह की बात करें तो इन्होंने लिखा है रस निवास, जबकि याकूब ने लिखा है रसभूषण। चिंतामणि की रचनाएं कौन सी हैं? काव्यालोक, काव्य विवेक, काव्य प्रकाश। विकल्प एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन। आपका उत्तर हो जाएगा बी, दो और तीन, काव्य विवेक और काव्य प्रकाश। ये लिखा गया चिंतामणि के द्वारा, जबकि काव्यालोक लिखा गया राम दहीन मिश्र के द्वारा। राम दहीन मिश्र जी के द्वारा लिखा गया है, ध्यान रखिए। भिखारी दास की रचना कौन सी है? श्रृंगार निर्णय, श्रृंगार विलास, श्रृंगार मंजरी, श्रृंगार भूषण। आपका उत्तर हो जाएगा ए, श्रृंगार निर्णय, जबकि श्रृंगार विलास सोमनाथ ने लिखा है। श्रृंगार मंजरी दो लोगों ने लिखा है, चिंतामणि ने भी लिखा है और प्रताप शाही ने भी लिखा है। वहीं श्रृंगार भूषण बेनी प्रवीण ने लिखा है। रस विलास किसकी रचना है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, रस विलास मंडन ने लिखा है। विभाजन पर आधारित उपन्यास कौन सा है? झूठा सच, तमस, आधा गांव। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीन के तीनों उपन्यास विभाजन पर आधारित हैं। गुजरात पाकिस्तान से गुजरात हिंदुस्तान तक उपन्यास किसका है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, कृष्णा सोबती का है, गुजरात पाकिस्तान से गुजरात हिंदुस्तान। मलबे का मालिक कहानी में कहाँ की कहानी है? आपका उत्तर हो जाएगा डी, अमृतसर। बाकी कुछ हमारे ऐसे भी मेंबर्स हैं, अभी शायद कल किसी का फ़ोन आया था कि सर आप जब भी लिखिए तो अपने नाम के पहले डॉक्टर ज़रूर लिख दिया करिए, कुछ लोगों को डाउट हो जाता है। तो भाई देखिए, वो तो लिखा ही जाता है, हर जगह डॉक्टर लिखा आपको मिलेगा, लेकिन आप खुद सोचिए कि क्या सारी डिग्री लिख देने से ही कोई प्रभावित होता है? ऐसा कुछ भी नहीं, उसके लिए परेशान बिल्कुल भी ना हो। और भाई देखिए, बहुत सारे सोच के लोग मिलते हैं, बहुत सारी मानसिकता के लोग मिलते हैं, बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों के अंदर जो कि नहीं होना चाहिए। ईश्वर ऐसे संकीर्ण मानसिकता से हम आप सभी को दूर रखे। बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों के अंदर भी आप देखेंगे जातिवादिता, घोर कट्टरवादिता आज भी है, और उसका कारण है ये दूषित मानसिकता का कारण वर्तमान की राजनीति है, जो लोगों के अंदर इस तरीके का माहौल भर दिया जाता है। वो हिंदू हैं तो वो मुस्लिम है, तो कोई सिख है, कोई ईसाई है, कोई ब्राह्मण है, तो कहते हैं कोई क्षत्रिय है, कोई वर्मा है। यानी इस तरीके से एक दूसरे में जो आपस में विद्वेष की भावना है धार्मिकता को लेकर, धार्मिक को लेकर पढ़े लिखे लोगों में, ऐसी संकीर्ण मानसिकता से ईश्वर हमको आपको सभी को दूर रखे। लेकिन मेरे पास तो फ़ोन आता रहता है, एडमिशन के लिए आता रहता है, मैं तो देख ही रहा हूँ कि सौ में एक आध ऐसी संकीर्ण मानसिकता के लोग मिल भी जाते हैं। एडमिशन की बात होती है और जब पेमेंट की बात आती है देखते हैं अरे सर तो मुस्लिम है। भाई ज्ञान आप इसका मतलब शिक्षित नहीं है। तो ईश्वर ऐसी चीज़ों से, ऐसी मानसिकता, ऐसी संकीर्ण मानसिकता से हमको आपको सबको दूर रखे, और पढ़े लिखे लोगों में ऐसी चीज़ तो नहीं होनी चाहिए। खैर चलिए, तो निम्न में से सुमेलित जोड़ा कौन सा है? सरलदाता अज्ञेय, सिक्का बदल गया, कृष्णा सोबती, जिस लाहौर नई व्याख्या, असगर वजाहत, कितने पाकिस्तान, कमलेश्वर। तो अड़तालीस का उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये सभी के सभी सुमेलित हैं। और रागिनी, आप जरूर बताइएगा कि आपका रामकथा इस समय कहाँ चल रहा है। रागिनी लाइव क्लास में आप नहीं रहती हैं, इस समय कहाँ पर प्रोग्राम आपके रामकथा का चल रहा है? भाई एक कथावाचिका भी हैं हमारे लाइव क्लास में, राम कथावाचिका, तो अक्सर प्रोग्राम उनका रहता है, इसलिए लाइव में नहीं रह पाती हैं, लेकिन ज़रूर बताया करिए ताकि हम अपने कैंडिडेट को बता सकें, वो आपकी रामकथा को जाकर, आपके प्रोग्राम को जाकर सुने और आनंद लें और धर्म के प्रति निष्ठा बनी रहे लोगों की। ज़रूर बताइएगा। बनारस के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य को आधार बनाकर लिखा गया उपन्यास कौन सा है? आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन चार, गली आगे मूर्ति है, अलग अलग वैतरणी, नीला चांद। यथा प्रस्तावित उपन्यास के उपन्यासकार कौन है? आपका उत्तर हो जाएगा सी, गिरिराज किशोर। तो इस तरीके से आज के पचास प्रश्न थे।
अब हम लोग मिलेंगे 15 सितंबर के बाद, जब हिंदी की तिथि निर्धारित हो जाएगी यूजीसी नेट की। बाकी इस समय हमारे यहाँ पेड बैच में छायावाद चल रहा है। आज छायावाद में दो लेक्चर लोगों को मिलेगा। सुबह पीडीएफ भेजा जा चुका है। हिंदी साहित्य का इतिहास चल रहा है। आप लोग जिस तरीके से मेहनत कर रहे हैं, जिस तरीके से पढ़ रहे हैं, पूरी ईमानदारी, मेहनत, निष्ठा, लगन के साथ लगे हैं, उसी तरीके से लगे रहिए। कहीं कोई समस्या हो तो ज़रूर बताएं। तो हम लोग फिर मिलेंगे पब्लिश वीडियो में साहित्य की एक झलक सीरीज सैंतीसवीं में पंद्रह सितंबर के बाद। बाकी आप लोग पढ़ते रहें, बीच बीच में वीडियो पब्लिश होता रहेगा, आप लोग जरूर चैनल पर बने रहें।